हेलो फ्रेंग्स स्वागत है आपका आपके अपनी चैनल उपचार नुसके में हम उपचार नुसके चैनल में रुजान एक लेटेस्ट वीडियो अपलोड करते हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप उपचार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बैल आइकन को भी क्लिक करें जिससे आपको हमारे द्वारा अप्लोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें व्रिष्चिक राशी फल 2022 बड़ी खुश खबरी जोतिश आसर के अनुसार किसी भी व्रिष्चिक राशी के आधार पर उसके आने वाले कर अर्थात भविशे के बारे में जाना जा सकता है यही नहीं बलकि व्रिष्चिक राशी से व्रिष्चिक राशी के बारे में भी अनुमान लगाया जाता है आज हम आपको व्रिष्चिक राशी का स्वभाव साल 2022 में व्रिष्चिक राशी के जातिकों के लिए बड़ी खुश खबरी और महा उपाएं बताएंगे सबसे पहले बात करते हैं व्रिष्चिक राशी के लिए लख्की चीज़ें लख्की नंबर एक, दो, चार और साथ, लख्की कलर बेगनी और लाल, लख्की स्टोन, टोपाज और नीलम अब बात करते हैं व्रिष्चिक राशी के लोगों के सवभाव के बारे में व्रिष्चिक राशी के जातक सवभाव से गंभीर वण निडर होते हैं किसी भी बात की जर तक पहुँशना और फिर उसके बारे में कोई बात कहना ही ये सही समझते हैं ये लोग रशनात्मक कलाओं के धनी और भीहत सुलचे हुए होते हैं किसी भी चीज़ के बारे में जानने को लेकर ये जिग्यासु रहते हैं इन में एक खास बुर्ण होता है, सामने वाले के बारे में बड़ी जल्दी अंदाजा लगा लेते हैं कि उसके दिल में क्या चल रहा है, ये स्वभाव से भावुक होते हैं, इसी वज़े से सामने वाले की गल्कियों को जल्दी माब भी कर देते हैं, प्यार को लेकर इनका न 2022 में व्रिष्चिक राशी वालों के लिए बड़ी खुश खबरी, इस साल परिसित्यां आपके पक्ष में रहेंगी और आपको पारिवारिक सुख प्राप्त होगा, घर परिवार में महमानों का हगमन बना रहेगा, परिवार के सदस से एक दूसरे को खुश रखने के इस्टूडेंट्स के लिए यहवश तरक्की पाने वाला रहेगा, आप अपनी पड़ाई में अच्छी पफॉमेंस दे पाएंगे, सिक्षा के छेतर में कई चुनातियां भी आपके सामने आएंगी, जिनहें आप अपने टैलेंट और महनत से पार कर लेंगे, बिजनस कर र प्रेम और व्यवाहिक दिश्टी से साल काफी बहतर रहने वाला है, वे जातक जो पहले से रिलेशन्चिप में हैं, उनका प्यार इस दोरान परवान चर्ता नजर आएगा, वे जातक जो सिंगल हैं, उनकी लाइफ में भी किसी खास सक्स की एंट्री हो सकती है, इस वर्स अ प्रुवार के दिन पीले चंदन में केसर मिलाकर स्वयम का तिलक करें और भगवान विश्टूजी के मंदिर में पीले फल दान करें, शनिवार के दिन पीपल के व्रिक्ष पर जल चड़ाकर परिक्रमा करना आपके लिए शुब रहेगा, अगर आपको हमारे दोरा दी गई पसंद आई हूँ तो आप उच्चान उसके चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेर करना ना भूलें